नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से teaching wallah पर। मेरा नाम कमलदीप सिंह है। आप सभी लोग जानते हैं कि टीचिंग एग्जाम्स की आप सभी लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं और कोई ना कोई टीचिंग एग्जाम्स जो है निकलता रहता है अक्सर अगर हम देखते हैं, और काफ़ी दिन से वेट भी चलता रहता है, कभी-कभी वर्षों तक एग्जाम नहीं आते हैं। तो अभी पिछले साल से लेके अब तक बीपीएससी ने काफ़ी वैकेंसीज हमें दी हैं, ठीक है, साथ ही साथ काफ़ी अलग वैकेंसीज भी हमें देखने के लिए मिली हैं। तो ऐसी ही एक वैकेंसी जो अंडररेटेड है वो हमें आज देखने के लिए मिली है, मैं आपको बता देता हूं। तो स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड, ठीक है, UT administration of the Dadra and Nagar Haveli and the Daman and Diu, तो यहां पर ये टीचिंग वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो जो भी लोग इच्छुक हैं, इच्छुक हैं यहाँ पर Dadra and Nagar Haveli में और Daman & Diu में जॉब करने के लिए, इन टीचिंग वैकेंसीज में आप अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिएगा इसमें क्या-क्या एलिजिबिलिटी चाहिए, कितनी पोस्ट है, मैं एक बार आपको डिस्कस करके बता देता हूं। सबसे पहले इसमें तीन लेवल पर वैकेंसीज निकली हुई हैं। आपके प्राइमरी, अपर प्राइमरी टीचर की वैकेंसीज निकली हुई हैं, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की वैकेंसी निकली हुई है, पीजीटी टीचर की, और ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर या टीजीटी टीचर की वैकेंसी भी यहाँ पे निकली हुई है। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे कि एंड ऑन यानी कि लास्ट डेट क्या है अप्लाई करने का, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी 2024 इसका लास्ट डेट है। एप्लीकेशन फीस दो सौ रुपये है। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए एक फरवरी लास्ट डेट है और ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए भी एक फरवरी 2024 लास्ट डेट है। अब मैं देखने चलता हूं कि इसमें डिटेल्स क्या-क्या हैं प्राइमरी और अपर प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो हम एक पेज पर यहाँ पर पहुंच जाते हैं जहां पर आपका कंप्लीट एडवर्टाइजमेंट आपके सामने ओपन हो जाता है। तो ये देखिएगा, ये छह तारीख को ये वैकेंसी रिलीज करी गई है और यहाँ पर प्राइमरी अपर प्राइमरी टीचर के लिए, ठीक है, group B non gazetted non ministerial ये जो पोस्ट है, ग्रेड पे भी यहाँ पर तिरानवे सौ से चौंतीस आठ सौ है आपका, बयालीस सौ है, ठीक है, बयालीस सौ के हिसाब से ग्रेड पे यहाँ पर है। तो अगर हम बात करते हैं तो नंबर ऑफ वैकेंसीज टोटल जो है एक सौ बारह यहाँ पर है, ठीक है, एक सौ बारह टोटल वैकेंसीज हैं, आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज। कैटेगरी में अगर डिवाइड करें तो अनरिजर्व्ड कैटेगरी की अट्ठावन है, एससी कैटेगरी सोलह है, एसटी आठ है, ओबीसी थर्टी है। तो ये टोटल डिटेल्स हैं आपकी यहाँ पर। इसमें कक्षा एक से लेके पांच तक के लिए क्या क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए, प्राइमरी टीचर के लिए क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, मैं एक बार बता देता हूं। सीनियर सेकेंडरी यानी कि ट्वेल्थ आपने कर रखा हो पचास परसेंट मार्क्स के साथ में, साथ ही आपने डीएलएड कर रखा हो या एलिमेंट्री एजुकेशन में दो साल का डिप्लोमा आपके पास में हो, ठीक है, आपने पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ में ट्वेल्थ कर रखा हो और साथ में दो ईयर का डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, वही what ever is known as कि जेबीटी हो चाहे आपका डीएलएड हो चाहे कोई भी डिप्लोमा हो, दो साल का एलिमेंट्री एजुकेशन का डिप्लोमा मांगा गया है। आपने पचास परसेंट अंकों के साथ में आपने एंड चार ईयर का bachelor of elementary education BElEd आपने कर रखा हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर सेकेंडरी आपने कर रखा हो और साथ के साथ में 50 प्रतिशत अंकों के साथ में दो साल का diploma in education special education में आपने कर रखा हो, डीएड आपने कर रखा हो। Pass in the teacher eligibility test TET examination में पास होना चाहिए, to be conducted by the appropriate government in accordance with the guidance framed by the NCTE for the purpose. ठीक है, साथ के साथ में अगर हम सिक्स टू एट की बात करते हैं तो बीए, बीएससी और बीकॉम दो ईयर डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन इसमें चाहिए होता है। ठीक है, BA, BSc, BCom with at least पचास परसेंट मार्क्स और एक साल का बीएड आपका चाहिए होता है। ठीक है, या फिर आपने एक साल का बीएड कर रखा हो और बीए, बीएससी, बीकॉम में पैंतालीस प्रतिशत अंक हो, साथ के साथ जो एनसीटीई की नॉर्म्स के अकॉर्डिंग हो वहां पर। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो ये प्राइमरी और अपर प्राइमरी के लिए आपकी क्वालिफिकेशन यहाँ पर है जो चाहिए होती है। एज लिमिट की बात करें तो नॉट एक्सीडिंग थर्टी ईयर्स, मतलब तीस साल से ज्यादा एज आपकी नहीं होनी चाहिए। और इसमें जो रिलैक्सेशन मिलता है वो गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग आपको दिया जाता है, यानी कि relaxation for government servant up to five years in accordance with the order instruction issued by the government of India. सरकारी जो गवर्नमेंट के आपके एम्प्लॉइज हैं उनके लिए पांच साल का रिलैक्सेशन उन्होंने दिया हुआ है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं बाकी चीजों की, जो बाकी की पोस्ट हैं, जैसे कि आपका पोस्ट ग्रेजुएट टीचर है तो उसके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी है, कितनी पोस्ट हैं, तो नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 75 पोस्ट हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए। ठीक है, और ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर की बात करें तो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए 130 पोस्ट हैं आपकी यहाँ पर। ठीक है, तो इसमें भी आपका बीएड चाहिए, ग्रेजुएशन कंप्लीट चाहिए, चार साल का आपने बीएड या इंटीग्रेटेड कोर्स जो होता है वो आपने कर रखा हो, बीए एड, बीएससी एड कुछ भी आपने किया हो। ठीक है, हाँ जी, आ, ठीक है, तो ये सब चीजें हैं जो आपको चाहिए। तीस साल से ज्यादा की एज नहीं चाहिए इसमें भी आपकी। ठीक है, तो ये इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जो आपको चाहिए होगा। ठीक है, तो जितने भी लोग इंटरेस्टेड हैं जो अप्लाई करना चाहते हैं इस पोस्ट के लिए या इस वैकेंसी के लिए, वो अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट मैंने आपको मेंशन करके बता दी है। ठीक है, सो आई थिंक आप सभी के लिए यूजफुल वैकेंसी है। आप जो भी लोग एलिजिबल हैं, चाहे वो किसी भी टर्म्स में हो, आपके कोर्स के टर्म्स में हो या फिर आपके एलिजिबिलिटी के टर्म्स में हो, एज के टर्म्स में हो, वो अप्लाई कर सकते हैं। तो आई थिंक इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए यूजफुल रही होगी। तो guys all the best and take care, stay connected with teaching Wallah and thank you guys, all the best, bye bye.